नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। महाराष्ट्र सदन घोटाले में एनसीपी नेता छगन भुजबल गिरफ्तार। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने की 11 घंटे पूछताछ। एनसीपी का राज्य सरकार पर बदले की कार्रवाई का आरोप। कन्हैया उमर समेत पाँच छात्रों का हो निष्कासन। यूनिवर्सिटी की उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश। वीसी करेंगे आखिरी फैसला। जेएनयू छात्र मंडी हाउस से संसद तक करेंगे मार्च। राज्यसभा के लिए चार राज्यों की सभी दस सीटों पर निर्विरोध निर्वाचन। एक एंटनी केरल से, आनंद शर्मा हिमाचल से निर्वाचित। असम की दो सीटों के लिए 21 मार्च को मतदान। बेमौसम बारिश से फसलों को हुए नुकसान पर केंद्र ने राज्यों से मांगी रिपोर्ट। राहुल की पीड़ित राज्यों में केंद्रीय टीम भेजने की मांग। कृषि मंत्री ने दिया मदद का भरोसा। और टी ट्वेंटी विश्व कप के मुख्य दौर का मुकाबले आज से भारत न्यूजीलैंड के खिलाफ करेगा अभियान का आगाज। नागपुर में खेला जाएगा मैच। महाराष्ट्र सदन घोटाले के मामले में एनसीपी नेता और राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री छगन भुजबल को प्रवर्तन निदेशालय ने गिरफ्तार कर लिया है। एनसीपी ने इसे राज्य सरकार की तरफ से बदले की कार्रवाई करार दिया है। प्रवर्तन निदेशालय ने करीब 11 घंटे की पूछताछ के बाद पूर्व लोक निर्माण मंत्री और एनसीपी नेता छगन भुजबल को गिरफ्तार कर लिया। आज उन्हें अदालत के सामने पेश करके ईडी हिरासत की मांग कर सकती है। छगन भुजबल सोमवार को कड़ी सुरक्षा के बीच दिन में दक्षिण मुंबई के बलाड पीर में ईडी के कार्यालय पहुँचे। ईडी कार्यालय में घुसने से पहले भुजबल ने कहा कि राजनीतिक प्रतिशोध के तहत उन पर कार्रवाई की जा रही है।
महाराष्ट्र में एक दुख, दुख की भावना है कि ये सब पूरे सुर के तहत, बदले के तहत किया जा रहा है।
मामले में छगन भुजबल के भतीजे और पूर्व सांसद समीर भुजबल की पहले ही गिरफ्तारी हो चुकी है। पिछले महीने ईडी ने छगन भुजबल के बेटे पंकज भुजबल से लंबी पूछताछ की थी। प्रवर्तन निदेशालय ने मामले की जाँच के संबंध में छगन भुजबल को 14 मार्च को तलब किया था। प्रवर्तन निदेशालय ने धन शोधन रोकथाम कानून के तहत मामला दर्ज किया था। एजेंसी ने भुजबल, पंकज, समीर और कुछ अन्य लोगों से संबंधित नौ परिसरों पर दो बार छापे भी मारे थे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पीटीआई ने सूत्रों के हवाले से खबर दी है कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की एक उच्च स्तरीय समिति ने पाँच छात्रों को अनुशासन संबंधी नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया है। जाँच समिति ने अपनी रिपोर्ट में कन्हैया कुमार, उमर खालिद, अनिर्बान भट्टाचार्य और दो अन्य छात्रों को विश्वविद्यालय से निकाले जाने की सिफारिश की है। एक महीने से भी ज्यादा समय तक जाँच की गई और इन पाँच छात्रों को अनुशासन संबंधी नियमों के उल्लंघन का दोषी पाया गया है। रिपोर्ट पर चर्चा के लिए सोमवार को उपकुलपति की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय के वरिष्ठ अधिकारियों की एक बैठक बुलाई गई। इसके बाद कन्हैया और उमर समेत 21 छात्रों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया। हालाँकि समिति की सिफारिशों पर उपकुलपति और चीफ प्रॉक्टर विस्तृत छानबीन करने के बाद ही कोई फैसला लेंगे। जेएनयू में अफजल गुरु की फांसी के विरोध में आयोजित एक कार्यक्रम की जाँच के लिए 10 फरवरी को इस समिति का गठन किया गया था। राज्यसभा के लिए असम, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश, केरल और पंजाब की 12 सीटों में से 10 पर निर्विरोध निर्वाचन हुआ है, जबकि असम की दो सीटों के लिए 21 मार्च को मतदान होगा। केरल से कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटनी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। साथ ही जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष एमपी वीरेंद्र कुमार और सीपीएम नेता के एस सोम प्रसाद भी निर्वाचित घोषित कर दिए गए हैं। वहीं पंजाब की सभी पाँच सीटों के नतीजों का ऐलान हो गया। शिरोमणि अकाली दल के सुखदेव सिंह ढींडसा और नरेश गुजराल, कांग्रेस के प्रताप सिंह बाजवा और शमशेर सिंह दूलो, तो बीजेपी उम्मीदवार श्वेत मलिक निर्विरोध चुन लिए गए हैं। जबकि हिमाचल प्रदेश की एक सीट के लिए कांग्रेस नेता आनंद शर्मा निर्वाचित घोषित किए गए हैं। तो नागालैंड से एनपीएफ की अगुवाई वाली नागालैंड लोकतांत्रिक गठबंधन के उम्मीदवार के जी केन्ये भी निर्विरोध चुन लिए गए हैं। कांग्रेस ने उद्योगपति विजय माल्या को देश वापस लाने की मांग की है। पार्टी ने राज्यसभा में कल फिर यह मामला उठाया और पाँच सवाल पूछे। बीजेपी सांसद किरीट सोमैया ने माल्या की सभी कंपनियों की जाँच की मांग की है।
राज्यसभा में शून्यकाल के दौरान कांग्रेस सदस्यों ने विजय माल्या के विदेश जाने का मुद्दा फिर से उठाया। कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने नियम दो सड़सठ के तहत नोटिस दिया था, जिसे आसन ने स्वीकार नहीं किया। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि माल्या के खिलाफ नोटिस बदलकर उसे विदेश जाने में मदद की गई। सदन के बाहर भी पार्टी ने सरकार से पाँच सवाल पूछे। पार्टी ने जानना चाहा कि क्या माल्या को भारत लाने की कोशिश होगी? क्या विदेश जाने से पहले माल्या ने अरुण जेटली से मुलाकात की थी? सीबीआई ने लुकआउट नोटिस क्यों बदला? क्या एजेंसी उनके खिलाफ कार्रवाई का ढकोसला कर रही हैं? डियाजियो से माल्या को मिली रकम जब्त करके कैसे वापस लाई जाएगी?
क्या मोदी सरकार विजय माल्या के निर्वासन यानी डेपोर्टेशन के बारे इंग्लैंड की सरकार पर दबाव डालेगी या फिर ललित मोदी की तरह यह मामला भी एक्स्ट्राडिशन यानी प्रत्यार्पण के चक्कर में छोड़कर कागचों के अंदर दबा दिया जाएगा।
बीजेपी सांसद किरीट सोमैया ने माल्या की कंपनियों की ऑडिट करने वाली सीए फर्म पर कार्रवाई की मांग की है।
Working Ireland and foreign account PWC. तो मैंने ये डिमांड की है कि ये यूनाइटेड स्पिरिट का भी फोरेंसिक ऑडिट हो और चार्टर्ड अकाउंटेंट इंस्टीट्यूट को मैंने लिखा है, कंपनी मंत्रालय को लिखा है, पीडब्ल्यूसी के खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन शुरू हो।
इस बीच माल्या की बंद पड़ी कंपनी किंगफिशर एयरलाइंस के पूर्व मुख्य वित्तीय अधिकारी ए रघुनाथन से फिर से पूछताछ की गई। रघुनाथन से शुक्रवार और शनिवार को लंबी पूछताछ हो चुकी है। माल्या पर सत्रह बैंकों का नौ हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का बकाया है। रविंद्र सिंह शौरान के साथ bureau report, Rajya Sabha TV.
Vijay Mallya का मामला राज्यसभा की एथिक्स कमेटी के पास भी पहुँच गया है। समिति के अध्यक्ष डॉक्टर कर्ण सिंह ने कहा कि सभापति मोहम्मद हामिद अंसारी ने उन्हें यह मामला भेजा है और समिति ने मामले को संज्ञान में ले लिया है।
कि आज सुबह ही चेयरमैन साहब की तरफ से ये फाइल आई थी विजय माल्या के बारे में, तो वो हमारी मीटिंग तो पहले से तय थी, उसमें और दो और मसले थे, तो ये तीसरा मसला भी हमने देखा और हमने उस, हमने उसको कॉग्निसेंस ले लिया और हमारे जो रूल्स हैं उसके मुताबिक हम आगे अब चल रहे हैं।
पश्चिम बंगाल के तीन मंत्रियों, कुछ सांसदों और विधायकों को कथित तौर पर एक फर्जी आयात निर्यात कंपनी से घूस ली है। एक समाचार पोर्टल ने स्टिंग ऑपरेशन में यह दावा किया है। स्टिंग के सामने आने के बाद प्रदेश की राजनीति गर्मा गई है। कांग्रेस समेत सभी विपक्षी दलों ने मुख्य चुनाव आयुक्त से मुलाकात कर स्टिंग ऑपरेशन की जाँच कराने की मांग की है। सीपीएम ने राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग कर डाली तो बीजेपी ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का इस्तीफा मांगा है, जबकि टीएमसी ने वीडियो टेप को छेड़छाड़ किया गया करार देते हुए तमाम आरोपों को खारिज कर दिया है। इस बीच चुनाव आयोग ने ममता बनर्जी सरकार की उपलब्धियाँ दर्शाने वाले सभी होर्डिंग्स और बैनर्स को तुरंत हटाने का आदेश दिया है। मुख्य चुनाव आयुक्त ने पश्चिम बंगाल में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने का भरोसा भी दिया है।
Legal action, legal steps against those people, do, those people have uh, published those videos. It is absolutely doctored video. It is a conspiracy against the political party, against Trinamool Congress, just at the eve of the election.
Why are you, why are you shying away from asking for an investigation? If the tapes are doctored, the investigation will prove. If CPM is involved, investigation will prove. Why are you running away?
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि काले धन पर टैक्स का प्रस्ताव काली कमाई करने वालों के लिए आम माफी योजना नहीं है। बैंकों के बढ़ते बैड लोन और बकाया वसूली पर उन्होंने कहा कि इसके लिए बैंकरप्सी कोड से जुड़े विधेयक का पारित होना जरूरी है। लोकसभा में बजट पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए वित्त मंत्री ने विपक्ष से जीएसटी बिल और दूसरे जरूरी विधेयक पारित कराने की अपील की।
वित्त मंत्री ने सोमवार को लोकसभा में आम बजट पर चर्चा का जवाब दिया। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार ग्रामीण इलाकों में मूलभूत सुविधाओं के विकास के लिए प्रतिबद्ध है।
बीमा योजना के माध्यम से, रूरल हाउसिंग के माध्यम से, हर पंचायत को जो साधन जाने वाले उसके माध्यम से, तो एक एक हेड में हम लोगों की जो योजना बनी है कि अधिक से अधिक साधन ग्रामीण क्षेत्र में जाएं, क्योंकि अर्थव्यवस्था का जो सबसे कमजोर सेक्टर है।
उन्होंने कहा कि स्वर्ण आभूषणों पर प्रस्तावित एक फीसदी एक्साइज ड्यूटी वापस नहीं ली जाएगी। विपक्ष को आरोपों पर सफाई देते हुए वित्त मंत्री ने दावा किया कि काले धन पर टैक्स का प्रस्ताव माफी नहीं बल्कि जुर्माना लगाने के लिए है।
This is not an amnesty or VDIS. If you have got any income today which you have not declared, at today's value you must declare at today's market value and pay 50% over and above the tax.
इससे पहले चर्चा के दौरान विपक्ष ने आरोप लगाया कि सरकार कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट का फायदा आम लोगों को नहीं दे रही है।
ये मानते हैं 2008 में ग्लोबल क्राइसिस था, फिर भी भारत का जो आर्थिक स्थिति था,
डेढ़ गुना करेंगे, ये कब करेंगे, कैसे करेंगे, इसका हम जवाब जरूर आपसे चाहते हैं।
विपक्ष ने बैंकों की डूबती रकम और किसानों के मुद्दे पर सरकार को घेरने की कोशिश की।
ये जो यूपीए के जो प्रोग्राम्स है, ये प्रोग्राम गरीबों के अच्छाई के लिए और उसको उनको जो है आगे बढ़ाने के लिए की गई थी, लेकिन आपने उसके ऊपर टीका टिप्पणी करते हुए फिर भी आपने मोदी साहब जो कहे थे उसका फिर समर्थन किए।
हम वो तो आगे चला रहे हैं। ठीक, नहीं, now it's okay.
कृषि विभाग का बजट आपने दिखाया है तकरीबन पैंतीस हजार कुछ करोड़, जिसमें पंद्रह हजार शॉर्ट टर्म का क्रेडिट का बजट है, जो कि अब से पहले के पुराने बजट जितने भी पेश हुए उन बजटों में ये वित्तीय संस्थाओं को पैसा जाता था, कभी किसी मंत्रालय के बजट में इसको शामिल नहीं किया गया था। उसको बढ़ा के आप आंकड़ों की जादूगरी करने का प्रयास कर रहे हैं।
चर्चा के बाद लोकसभा ने साल 2016-17 की अनुदान मांगों को मंजूरी दे दी। प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
Rajya Sabha ने कल रेल बजट पर चर्चा करके इसे लोकसभा को लौटा दिया। चर्चा का जवाब देते हुए रेल मंत्री ने रेलवे के सामने मौजूद चुनौतियों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि रेलवे की बेहतरी के लिए एक साल, पांच साल और साल 2030 तक की योजनाएं तैयार की गई हैं। रेल बजट में इसका ध्यान रखा गया है। उन्होंने कहा कि यात्री सुविधा और साफ सफाई रेलवे की सबसे बड़ी प्राथमिकता है। वहीं विपक्ष ने यात्री सुविधाओं में कमी का मुद्दा उठाया और दूर दराज के इलाकों तक रेल पहुंचाने पर ध्यान देने की मांग की।
One yearly plan, that's the budget. A little medium term, that's 5 years, and this is long term, that is 2030. So we are really decided to do that, and we are working on it. I know it is sometimes very difficult that there are so many demands and we cannot fulfill them.
Backward areas हो, नक्सलाइट एरियाज, इसलिए उनकी तरफ भी ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। सफाई, ये सबसे बड़ा मुद्दा।
सामाजिक और जाति आधार पर आरक्षण की मौजूदा व्यवस्था बनी रहेगी। कल राज्यसभा में विपक्ष की तरफ से मामला उठाए जाने पर वित्त मंत्री अरुण जेटली ने स्पष्टीकरण दिया। समाजवादी पार्टी और बीएसपी ने आरक्षण पर आरएसएस के बयान की निंदा भी की।
संपन्न वर्गों को आरक्षण नहीं देने संबंधी आरएसएस के बयान का मामला सोमवार को राज्यसभा में उठा। सदन के नेता अरुण जेटली ने कहा कि आरक्षण की मौजूदा व्यवस्था में किसी तरह का बदलाव नहीं होगा।
आप चिंता मत कीजिए, जहां तक सरकार की स्पष्ट नीति है कि आरक्षण की मौजूदा व्यवस्था बनी रहेगी, हर हालत में बनी रहेगी। और जिस जिस प्रस्ताव की आप जिक्र कर रहे हैं उस प्रस्ताव ने भी वो नहीं कहा जो आप कहने का प्रयास कर रहे हैं।
शून्यकाल के दौरान समाजवादी पार्टी के रामगोपाल यादव और बीएसपी की मायावती ने यह मामला उठाया। रामगोपाल यादव ने आरोप लगाया कि आरक्षण की वर्तमान व्यवस्था को खत्म करने की साजिश हो रही है। मायावती ने कहा कि आरएसएस अब आर्थिक आधार पर आरक्षण की मांग कर रहा है।
आरक्षण को समाप्त करने के लिए एक सुझाव दिया गया।
उसका रिप्लाई मिनिस्टर ने बोला है।
ये ये इस आरक्षण को समाप्त करने की साजिश है।
सरकार को आरएसएस संगठन है, इस कर रहे हैं, तो उनको भारतीय संविधान के बारे में बताना यदि आप उनको बता देते हैं इस किस्म का बयानबाजी वो देना बंद
No problem, government government is very clear, policy is very clear. Now I'll go to now zero hour. Zero hour, Shri Kumari Selja. Kumari Selja, zero hour. Kumari Selja.
Rajasthan के नागौर में आरएसएस के संगठन शिविर के बाद महासचिव भैयाजी जोशी ने कहा था कि संपन्न जातियों को आरक्षण देना संविधान की मूल भावना के खिलाफ होगा।
जो संपन्न है, जिन्होंने तो अधिकार छोड़ने चाहिए, समाज के दुर्बल वर्ग की सहायता करनी चाहिए, उसके स्थान पर अपने लिए आरक्षण मांगना, मैं समझता हूं कि अंबेडकर जी के संविधान के द्वारा दिए हुए जो अधिकार है उसके संदर्भ में सोच की कमी है।
पिछले साल बिहार विधानसभा चुनाव से पहले भी आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने आरक्षण व्यवस्था की समीक्षा की बात कही थी। उन्होंने इसके लिए एक गैर राजनीतिक समिति बनाने की भी बात कही थी। राजनीतिक दलों ने इस बयान का व्यापक विरोध किया था। रविंद्र सिंह शुरान, Rajya Sabha TV.
और खबरें जारी हैं, हम लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
आज किताब के इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे रविंद्रनाथ ठाकुर के उपन्यास गोरा पर।
मुझे गोरा इसीलिए बहुत दिलचस्प लगता रहा है और बहुत महत्वपूर्ण कि वो एक यात्रा को कथ्य बनाता है, एक विवेक की यात्रा को, अंतर्चेतना की यात्रा को। मैंने जब इसे पढ़ा तो मैं समझती हूँ कि निवेशी काल का सबसे अंतर्भेदी उपन्यास है।
गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के उपन्यास गोरा पर मशहूर लेखिका मृदुला गर्ग से खास बातचीत।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने बेमौसम बारिश और ओले गिरने से हुए फ़सलों के नुकसान का जायजा लेने के लिए पीड़ित राज्यों में केंद्रीय टीम भेजने की मांग की है। लोकसभा में कल इस मुद्दे को उठाते हुए उन्होंने कृषि मंत्री से जवाब की मांग की। बाद में कृषि मंत्री ने सदन को बताया कि राज्यों से नुकसान की जानकारी मिलने के बाद राज्यों को मदद दी जाएगी।
बेमौसम बारिश और ओले गिरने से फ़सलों की बर्बादी और किसानों के नुकसान का मुद्दा लोकसभा में उठा। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने इस मुद्दे पर चर्चा के लिए कार्य स्थगन प्रस्ताव का नोटिस दिया, जिसे स्पीकर सुमित्रा महाजन ने खारिज कर दिया। राहुल गांधी ने किसानों को तुरंत मदद देने की मांग की।
सेंट्रल टीम जाए, जिन प्रदेशों में नुकसान हुआ है वहाँ असेस करें, जल्दी सरकार एक्शन ले, एग्रीकल्चरल मिनिस्टर स्टेटमेंट दें, क्योंकि हम चाहते हैं जो पिछली बार किसान के साथ हुआ था जब ओला गिरा, बारिश हुई थी, वो इस बार ना हो।
कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने भरोसा दिलाया कि उत्तर भारत में बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से फ़सलों को हुए नुकसान की भरपाई के लिए केंद्र सरकार किसानों की हर मुमकिन मदद करेगी।
लगातार संपर्क में भी हैं कि राज्यों से एक विवरण आ जाए कि कौन इलाका कितना नुकसान, हमारी टीम तैयार बैठी हुई है, लेकिन जो हमको विवरण मिलेगा तुरंत हमारी टीम जाएगी और जो भी सहायता होगी राज्यों को उपलब्ध कराया जाएगा।
उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में किसान खरीफ की फ़सलों के नुकसान से उभरे भी नहीं थे कि बेमौसम बारिश ने रबी की बेहतर फ़सल की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा असर खेतों में खड़ी गेहूँ और सरसों की फ़सलों पर पड़ा है। मध्य प्रदेश में दलहन और खासकर चने की फ़सल ज़्यादा खराब हुई है।
सारे गेहूँ टूटे पड़े, बाल टूटी पड़ी है, बाल फाट रही है और इसमें ये गिरकर ये अंते काटन गिरे और पानी भरा है इनके अंदर और इसमें कम से कम हमारा नुकसान एक एकड़ में पैंतीस पचास हजार का नुकसान हो गया।
सारा खेती बर्बाद हो रही है। सरकार से निवेदन है कि हमारा सारा मुआवजा दे, सारी फसल का नुकसान से।
मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों को पंद्रह हज़ार रुपए प्रति हेक्टेयर की दर से मुआवजा देने की बात कही है।
मैंने पहले भी घोषित किया है, पंद्रह हजार रुपया प्रति हेक्टेयर की दर से राहत की राशि देंगे। उसके अतिरिक्त ऋण वसूली उनकी स्थगित करेंगे। अगले साल भी जीरो परसेंट ब्याज पर कर्जा देंगे।
बेमौसम बारिश से गेहूँ और दूसरे अनाज की गुणवत्ता और पैदावार पर असर पड़ने की आशंका जताई जा रही है। इसके चलते अनाज मंडियों में इनकी आवक में देरी होगी और किसानों को वाजिब दाम मिलने में मुश्किल आएगी। प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ब्रिटिश नागरिकता विवाद को लेकर लोकसभा की एथिक्स कमेटी से मिले नोटिस का जल्द जवाब देंगे। कांग्रेस ने कमेटी से ऐसे मामलों को खारिज करने की मांग की है।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी के ब्रिटिश नागरिकता विवाद के बारे में लोकसभा की एथिक्स कमेटी ने कारण बताओ नोटिस जारी किया है।
तो एथिक्स कमेटी ने एक कारण बताओ नोटिस जारी किया है कि आप ये बताएँ कि लंदन में जब आप किसी कंपनी में डायरेक्टर बनने वाले थे और बने थे तो आपने अपनी सिटीजनशिप यूके की कैसे दिखाई?
एक तरफ जहाँ कांग्रेस ने कमेटी से ऐसे मामलों को तुरंत खारिज करने की मांग की है, वहीं राहुल गांधी ने कहा कि वो इस नोटिस का जल्द जवाब देंगे।
इस तरह के जो शिकायतें आती हैं उनको तत्काल निरस्त किया जाएगा। जो व्यक्ति पैदाइशी हिंदुस्तान के हैं, क्या वो किसी और देश के नागरिक हो सकते हैं?
कमेटी में जाने के बाद राहुल को राहुल गांधी को
बीजेपी सांसद महेश गिरी ने जनवरी में इस मामले में लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन को चिट्ठी लिखी थी। इसके बाद मामले को एथिक्स कमेटी के पास भेज दिया था।
इसकी सच्चाई क्या है और यदि ये सच है कि वो दोहरी नागरिकता उन्होंने बताई है तो उनकी सदस्यता रद्द होनी चाहिए।
बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने एक ब्रिटिश कंपनी के सालाना रिटर्न में राहुल गांधी को ब्रिटिश नागरिक बताने से जुड़े दस्तावेज का खुलासा किया था। हालाँकि राहुल गांधी और कांग्रेस इसे टाइपिंग की भूल बताते हुए आरोपों को पहले ही खारिज कर चुके हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Congress उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने देश में आदिवासियों और किसानों पर अत्याचार होने का आरोप लगाया है। छत्तीसगढ़ के दौरे पर गए राहुल गांधी ने कहा कि एनडीए सरकार में जो भी आवाज उठाने की कोशिश कर रहा है उन्हें कुचला जा रहा है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का हर एक आदिवासी माओवादी नहीं है और यहाँ के आदिवासी देशभक्त हैं। उन्होंने इस तरह से कुचला नहीं जा सकता। राहुल गांधी ने बस्तर क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों से मुलाकात की और इस दौरान जनप्रतिनिधियों ने बताया कि क्षेत्र में आदिवासियों के साथ किस तरह से अत्याचार किया जा रहा है। कांग्रेस उपाध्यक्ष ने कहा कि राज्य में कांग्रेस के नेता आदिवासियों के हक की लड़ाई लड़ेंगे।
आदिवासियों के साथ यहाँ काफी अत्याचार हो रहा है। ट्राइबल राइट्स ट्राइबल राइट्स और जो हमारा ट्राइबल बिल था उस पर एक प्रकार से सरकार का आक्रमण हो रहा है। तो उसके बारे में कांग्रेस पार्टी काफी चिंतित है, मैं चिंतित हूँ और हमारे यहाँ पे जो नेता हैं वो लड़ाई लड़ेंगे, आदिवासियों की लड़ाई लड़ेंगे।
केंद्र सरकार ने इशरत जहां एनकाउंटर के मामले से जुड़ी फाइलों के गुम होने के मामले की जांच शुरू कर दी है। इस मामले में एक सदस्यीय जांच समिति बनाई गई है। गृह मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव बी के प्रसाद इस मामले की जांच करेंगे कि किन परिस्थितियों में इशरत जहां एनकाउंटर मामले की फाइल गायब हुई और कौन इसके लिए जिम्मेदार है। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने संसद में जानकारी दी थी कि इशरत जहां मामले में कोर्ट दायर हलफनामे समेत कई फाइलें गायब हैं और इसका पता लगाने के लिए आंतरिक जांच कराई जाएगी। कुछ दिन पहले पूर्व गृह सचिव जी के पिल्लई ने दावा किया था कि इशरत जहां एनकाउंटर केस में गृह मंत्रालय ने जो दूसरा हलफनामा दिया था वो तत्कालीन गृह मंत्री पी चिदम्बरम के कहने पर बदला गया था।
सुप्रीम कोर्ट ने सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स एजेंसी यानी CARA से विदेशियों द्वारा बच्चों को गोद लेने संबंधी दिशा निर्देश तैयार करने के लिए कहा है। Chief justice T S Thakur की अध्यक्षता वाली पीठ ने CARA को इसके लिए तीन महीने का समय दिया है। CARA द्वारा निर्धारित दिशा निर्देशों का सभी राज्यों को पालन करना होगा। एक याचिका पर सुनवाई के दौरान पीठ ने कहा कि देश के बाहर और भीतर गोद लेने के लिए अलग अलग नियम बनाने की जरूरत है। इस याचिका में कहा गया था कि मौजूदा नियम कमजोर हैं और इसका फायदा उठाकर कई विदेशी भारत में आसानी से बच्चे गोद ले लेते हैं। इसके बाद इन बच्चों को देह व्यापार या दूसरे गैर कानूनी धंधों में लगा दिया जाता है। अर्थ जगत से जुड़ी अहम खबर, थोक महँगाई दर फरवरी में लगातार सोलहवें महीने शून्य से नीचे रही। फरवरी में थोक महँगाई दर शून्य से शून्य दशमलव नौ एक फीसदी नीचे रही। जनवरी में यह दर शून्य से शून्य दशमलव नौ शून्य फीसदी नीचे थी। जनवरी में खाने पीने की चीजों की महँगाई दर में कमी आई है, खासकर दालें, सब्जियों और गेहूँ की थोक कीमतों में कमी आई है। लेकिन फरवरी में मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स और फ्यूल एंड पावर की थोक महँगाई बढ़ी है। वहीं खुदरा महँगाई दर में भी कमी आई है और ये जनवरी के पाँच दशमलव छह नौ फीसदी के मुकाबले फरवरी में पाँच दशमलव एक आठ फीसदी रही। नेपाल में हो रहे सार्क विदेश मंत्रियों के सम्मेलन के दौरान भारत और पाकिस्तान के विदेश मंत्रियों की अलग से मुलाकात होगी। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज ने विदेश मंत्री से सुषमा स्वराज से मिलने का समय मांगा है। इस दौरान अजीज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सार्क शिखर सम्मेलन में आने का न्योता देंगे। 16 या 17 मार्च को मुलाकात के दौरान आपसी रिश्तों पर भी बातचीत हो सकती है। मुलाकात के दौरान दोनों देशों के विदेश सचिव भी मौजूद होंगे। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज 16 मार्च को सार्क विदेश मंत्रियों के सम्मेलन के लिए नेपाल के पोखरा में पहुंचेंगी। बात करते हैं क्रिकेट की। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आज से सुपर टेन के मुकाबले शुरू हो रहे हैं। नागपुर में आज भारत का मुकाबला न्यूजीलैंड से होगा। 2007 की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप विजेता टीम इंडिया ग्रुप टू के सुपर टेन मुकाबलों में अपना पहला मैच खेलेगी। भारत ने पिछले सात टी ट्वेंटी मैच जीते हैं, जिनमें वनडे विश्व चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को उसी की सरजमी पर तीन शून्य से हराया है। साथ ही भारत ने श्रीलंका को दो एक से हराने के बाद टी ट्वेंटी का एशिया कप भी जीता। इसके अलावा ढाका में लगातार पाँच जीत से टीम इंडिया का आत्मविश्वास कई गुना बढ़ा है। हालाँकि टी ट्वेंटी क्रिकेट में टीम इंडिया कभी न्यूजीलैंड को नहीं हरा पाई है। न्यूजीलैंड के साथ हुए चार मुकाबलों में उसे हार का सामना ही करना पड़ा है। ऐसे में आज एक बेहद दिलचस्प मुकाबले की उम्मीद की जा रही है।
दिल्ली में सोमवार से जूनियर महिला बॉक्सिंग स्पर्धा शुरू हो गई। प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाले बॉक्सरों का कहना है कि मुकाबले उनके लिए बेहद अहम है और इससे उन्हें भविष्य में देश के लिए खेलने में मदद मिलेगी।
नौवीं जूनियर बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 27 देशों के 143 खिलाड़ी हिस्सा ले रही हैं। इसका उद्घाटन दिल्ली के महिला और बाल विकास मंत्री संदीप कुमार ने किया।
ये जो मैसेज हमारा देने का एक उद्देश्य है कि भाई लड़कियों में ज़्यादा से ज़्यादा खेल भावना जागृत हो और लड़कियां बॉक्सिंग, वॉलीबॉल हर तरह के गेम को सीखें।
चार साल के बाद इस प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है। इसके बावजूद इसमें खिलाड़ियों की तादाद बढ़ी है। आयोजकों का मानना है कि इससे महिला बॉक्सरों का मनोबल बढ़ेगा।
वो बच्चे जो अच्छे खेलेंगे उनका सेलेक्ट करेंगे नेशनल कैंप के लिए और वो बच्चे फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना भाग लेंगे और अपना नाम रोशन करेंगे।
खिलाड़ियों का मानना है कि ऐसी स्पर्धा से उन्हें बड़ा प्लेटफॉर्म मिलता है।
ओलंपिक्स में सिर्फ तीन ही वेट्स हैं वुमेन के और जबकि मेंस के टेन हैं और ओलंपिक्स वुमेन के लिए 2012 में स्टार्ट हुई है। तो मुझे लगता है ये बहुत बड़ा एक ड्रॉबैक है वुमेन बॉक्सिंग के लिए।
बॉक्सिंग में ही आगे बढ़ना है, आगे अपने देश का नाम रोशन करना है राष्ट्रीय लेवल पे, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे।
टूर्नामेंट में एमेच्योर बॉक्सर भी हिस्सा ले रहे हैं। उम्मीद है कि ऐसे टूर्नामेंट से बेहतर बॉक्सर निकलेंगे जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश का नाम रोशन करेंगे। स्मृति रस्तोगी, Rajya Sabha TV.
राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कल विश्वविद्यालयों और प्रोफेसरों को विजिटर्स अवार्ड 2016 से सम्मानित किया। तीन श्रेणियों में दिए गए अवार्ड में बेहतरीन विश्वविद्यालय का विजिटर्स अवार्ड असम की तेजपुर यूनिवर्सिटी को दिया गया। इस तरह इनोवेशन का पुरस्कार जेएनयू के प्रोफेसर राकेश भटनागर को दिया गया। इन्हें एंथ्रेक्स के खिलाफ बेहतरीन काम करने के लिए इस अवार्ड से नवाजा गया है। इसके अलावा शोध में विजिटर्स अवार्ड जेएनयू के मॉलिक्यूलर पैरासिटोलॉजी समूह को दिया गया है। ये ग्रुप मलेरिया के खिलाफ शोध करता है। ये पुरस्कार राष्ट्रपति भवन में हुए समारोह में दिए गए।
I would like to congratulate the winners of the Visitors Award 2016. Tezpur University in the category of the best university and the scientists from Jawaharlal Nehru University in both research and innovation.
और आखिर में हेडलाइंस पर एक नजर। महाराष्ट्र सदन घोटाले में एनसीपी नेता छगन भुजबल गिरफ्तार। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने की 11 घंटे पूछताछ। एनसीपी का राज्य सरकार पर बदले की कार्रवाई का आरोप। कन्हैया उमर समेत पाँच छात्रों का हो निष्कासन। यूनिवर्सिटी की उच्च स्तरीय समिति की सिफारिश। वीसी करेंगे आखिरी फैसला। जेएनयू छात्र मंडी हाउस से संसद तक करेंगे मार्च।
राज्यसभा के लिए चार राज्यों की सभी दस सीटों पर निर्विरोध निर्वाचन। ए के एंटनी केरल से, आनंद शर्मा हिमाचल से निर्वाचित। असम की दो सीटों के लिए 21 मार्च को मतदान। बेमौसम बारिश से फ़सलों को हुए नुकसान पर केंद्र ने राज्यों से मांगी रिपोर्ट। राहुल गांधी की पीड़ित राज्यों में केंद्रीय टीम भेजने की मांग, कृषि मंत्री ने दिया मदद का भरोसा। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मुख्य दौर का मुकाबले आज से भारत न्यूजीलैंड के खिलाफ करेगा अभियान का आगाज़। नागपुर में खेला जाएगा मैच। और इसी के साथ फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे आप देख सकते हैं देश देशांतर। नमस्कार।